नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए अब हम यहाँ पे कुछ संख्यात्मक प्रश्नों का हल करें जो कि दूरी और विस्थापन पर ही आधारित है। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि एक व्यक्ति ए पर रहता है और उसे सी पर पहुँचना है। वह यह विचार बनाता है कि रास्ते में अपने दोस्त से बिंदु बी पर मिलते हुए जाएगा, अतः वह पथ ए बी सी का चयन करता है। उसकी दूरी तथा विस्थापन क्रमशः बिंदु ए, बी और सी पर परिकलित कीजिए। पहले प्रश्न का अर्थ समझते हैं कि प्रश्न क्या चाह रहा है। प्रश्न ये चाह रहा है कि आप बिंदु ए पर, इसके बाद बिंदु बी पर और इसके बाद बिंदु सी पर, इन तीनों ही बिंदुओं पर किन दोनों चीजों की परिकल्पना कीजिए। पहली है दूरी और दूसरी है विस्थापना। ठीक है, तो अभी मुझे लगता है प्रश्न का अर्थ आपको समझ में आ गया कि हमें करना क्या है। अब ये जो व्यक्ति है वो ए ही बिंदु से चला और उसे सी बिंदु पर पहुँचना है। तो जब वो ए बिंदु पर था तो उसने कोई दूरी तय नहीं करी और वो अपनी जगह से विस्थापित भी नहीं हुआ। चूँकि हमें यहाँ पे मात्रक किलोमीटर दिया गया है, इसलिए मैंने यहाँ पे शून्य शून्य के साथ भी मात्रक किलोमीटर लिख दिया। इसके बाद जब वो बिंदु बी पे आ गया तो आप क्या देखते हैं कि ए और बी तक पहुँचने के लिए उसने जो दूरी तय करी वो है पांच किलोमीटर और उसकी जो स्थिति में विस्थापना हुई वो भी पांच किलोमीटर ही है।
ठीक है, क्योंकि वो इसी सीधे मार्ग से ए से बी पे पहुँच गया तो दूरी और विस्थापन बराबर हो गया। इसके बाद अगर हम बिंदु सी पे बात करें तो आप देखते हैं कि दूरी जो इसने तय करी वो क्या थी, वो उसका असल मार्ग। तो असल मार्ग के अनुसार दूरी हो गई पांच किलोमीटर पहले बी पे पहुँचने के लिए और तीन किलोमीटर वहाँ से सी पहुँचने के लिए, जो कि हुई आठ किलोमीटर। परंतु आप अगर देखेंगे कि प्रारंभिक और अंतिम बिंदु के बीच में अंतर कितना है तो वो कितना आएगा, चार किलोमीटर। इसलिए हम कहेंगे कि इसकी जो स्थिति है उसमें विस्थापन या फिर वो कितना विस्थापित हुआ वो है चार किलोमीटर। तो इस प्रकार से हमने एक प्रश्न हल किया जिसमें हमने देखा कि बिंदु सी पर हमें विस्थापन और दूरी का मान अलग-अलग मिला, किंतु ए और बी पर ये दोनों ही राशियाँ एक ही परिमाण दे रही थी। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं और अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि एक किसान 10 मीटर की भुजा वाले एक वर्गाकार खेत की सीमा पर 40 सेकंड में एक चक्कर लगाता है। दो मिनट 20 सेकंड के बाद किसान की विस्थापना का परिमाण क्या होगा? तो यहाँ पे हमसे दूरी की बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ विस्थापना की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले आइए देखें कि एक चक्कर लगाने में कितना समय लगा। तो एक चक्कर में, एक चक्कर में लगने वाला समय, लगने वाला समय कितना दिया गया है, 40 सेकंड। और कुल समय हमको कितना दिया गया है, कुल समय है हमारे पास दो मिनट बीस सेकंड, यानी कि दो बीस सेकंड, यानी कि एक सौ बीस प्लस बीस यानी कि एक सौ चालीस सेकंड। तो एक चक्कर लग रहा है 40 सेकंड में, तो क्या आप बता सकते हैं कि 140 सेकंड में कितने चक्कर लगेंगे? यानी कि अगर हम इकाई विधि का उपयोग करें तो 40 सेकंड में, 40 सेकंड में एक चक्कर, यानी कि एक सेकंड में एक बटा चालीस पूरे चक्कर का, मतलब जो दूरी तय होगी वो कितनी होगी, एक बटा चालीस पूरे चक्कर का। और अगर 140 सेकंड की बात करें तो वो होगा 140 बटा चालीस, यानी कि साढ़े तीन चक्कर। ठीक है, तो इसका ये आशय हुआ कि ये जो किसान है वो इतने समय में एक पूरा चक्कर करके यहाँ आएगा, फिर दूसरा पूरा चक्कर करके यहाँ आएगा, फिर तीसरा पूरा चक्कर करके यहाँ आएगा और फिर साढ़े तीन चक्कर करके वो यहाँ पहुँच जाएगा। यानी कि उसकी जो स्थिति है वो साढ़े तीन चक्कर के बाद क्या होगी, ये होगी। तो लिख लेते हैं कि बिंदु बी हमें क्या बताती है कि साढ़े तीन चक्कर के बाद स्थिति, साढ़े तीन चक्कर के बाद स्थिति उसकी क्या हो। ठीक है, इसके बाद देखिए हमें क्या पूछा गया है कि विस्थापन कितना होगा। तो आप ये देख रहे हैं कि जब ये पूरा एक चक्कर कर लेता है तो विस्थापन जो है वो शून्य है, यानी कि यहाँ पे जो विस्थापन है वो तो विस्थापन हो जाएगा जो कि आधे चक्कर का होगा, और आधे चक्कर का विस्थापन कितना होगा, सोचिए, आधे चक्कर का विस्थापन कितना होगा, आधे चक्कर का विस्थापन क्या बराबर होगा इस दूरी के, जो कि आधे चक्कर की यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी है। और आपका जवाब सही है वो है नहीं, क्योंकि विस्थापन जो है वो हम यहाँ पे भी परिभाषा अनुसार देखेंगे कि प्रारंभिक और अंतिम जो बिंदु हैं उनके बीच की दूरी, यानी कि इस वर्ग आकार खेत की विकर्ण रेखा की लंबाई। तो विस्थापन किसके बराबर हो गया, आइए लिख लेते हैं। विस्थापन बराबर हुआ के विकर्ण रेखा, और विकर्ण रेखा कितनी होगी, ये दोनों ही भुजा जो है वो दस दस हो गई, तो विकर्ण रेखा हो जाएगी वर्गमूल दस वर्ग और दस वर्ग का, यहाँ पे मैंने पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग किया है, और जिससे हमें मिलेगा सौ प्लस सौ, जो कि हो जाएगा वर्गमूल दो सौ का, या फिर हम कह ले दस रूट दो मीटर। इस किसान द्वारा साढ़े तीन चक्कर के बाद इसकी स्थिति का जो विस्थापन हुआ वो कुल दस रूट दो मीटर के ही बराबर है।